एवरेज पावर का फॉर्मुला EV-IV-Cos-5 EV-IV-Cos-5 रूल नमबर बन अगर प्योर इंड़क्ट प्योर रिजिस्टर है प्योर रिजिस्टर का मतलब ओनली रिजिस्टेंस ओनली रिजिस्टेंस में EMF और करेंट में फेज एंगल क्या होता है? 0 तो 5 क्या होता है? 0 तो cos 5 power factor है power factor क्या होगा? cos 0 जो क्या होगा? 1 अगर ओनली इंड़क्टर है voltage और क्रेंट में अंगल क्या निकलेगा? 90 तो cos 90 क्या होता है? 0 power factor क्या होगा? 2 literally capacitor के अंदर भी power factor क्या होता है? 0 तो इसमें यह हमने last time किया था इससे question number 1 से start करेंगे तो power के उपर light bulb is rated 100 watt for 220 volt तो यह आपको power given है यह आपको voltage की value given है V की value given है find resistance of the bulb and peak voltage of the source and rms current to the bulb देखो जब भी इस type की problem है इस type की problem में यह type की problem है ना inductor है ना capacitor है तो यह type की problem पुरानी current electricity की problem बन गई क्योंकि change तो अब आया है ना inductor capacitor की वज़े से पहले तो r e r था तो आप resistance निकालना तो electricity से जानते ही है power is equal to v square by r, r is equal to v square by power तो v square पर power करेंगे अपने हम r की value बाच रहेगी तो जिन questions में आपको power की value given है voltage की value given है उससे दो चीज़े तो पक्का निकलेंगी निकलेंगी एक r निकलेंगा निकलेंगा और चाहें तो current भी निकलेंगा i rms में निकल सकता है क्योंकि power क्या होता है voltage into current तो current is equal to power by v और v by default कौन सा होता है rms तो current भी क्या होता है rms कहने का मतलब यह जो power है यह 100 average power है यह v rms है यहां से resistance की value आ गई यहां से v rms question में 220 given है v rms को root 2 से multiply करेंगे तो v not आएगा और i rms क्या होगा power upon v तो यह power से v into i से जो current आएगा वो rms आएगा ठीक यहां तक clear है जैसे next question है अब change है r नहीं है ना अब c भी है capacitor and resistors are connected in series विजेसी source तो इसमें c भी है इसमें r भी है अगर potential difference across c and r तो यह क्या given है vc given है 120 volt vr given है 90 volt तो and if the rms current of the circuit i rms पे given है कितना 3 find impedance एक काम करो यह vc और vr given है series में तो net voltage क्या आएगी under root of vr square plus vc square तो net voltage याद रखना जो net voltage होती है वही आपकी क्या कहलाती है vrms net voltage या vrms एक ही बात है तो अगर तुम्हें अलग-लग voltage इस given है vc और vr तो net voltage निकाल लो जो net voltage आएगी वह आपका vrms होगा तो vrms की value can be calculated तो vrms आ गया तो impedance क्या होती है vrms divided by i rms तो voltage की value आपने यहां से निकाल लेनी है current आपको question में given है divide करके straight forward क्या आएगी impedance आजएगी क्या यह point क्या रहे हैं तो impedance आ गही अब क्या निकालने है power factor भी निकालने power factor का formula क्या होगा r divided by z तो cos phi will be equal to r अब z की value इसमें क्या होगी r square plus x c का square क्योंकि r by z होता है न और r और c circuit में आप यहां से value निकाल सकते हैं पर एक problem है problem ही है आपको question में frequency ने given तो x भी नहीं आपाएगा नहीं आपाएगा सब क्या करें इसमें और cos phi तो निकालना पर एगा x c आ सकता है आ सकता है कैसे आएगा क्योंकि z आप निकाल चुके हैं क्योंकि z आप निकाल चुके हैं तो आपको यह करने की जरुरत ही नहीं है आप simply एक काम करें Z निकल चुका है तो R तो पता ही है Z निकल चुका है यहाँ से divide करके सीधा cosby करने की जूरत ही नहीं आगे क्योंकि V RMS भाई I RMS से आपने Z तो निकाली लिया और एक बार आपने Z निकाल लिया फिर R by Z से cosby की value भी आगे क्या यह point clear है यहाँ तक put out इसने ठीक है next 51 question के बाद question number 52 52 इसकी subjective sheets है सब के बाद AC की subjective सारी तो इसमें 52 question में क्या given है in the following circuit calculate capacitance of the capacitor तो क्या निकालना है आप उसी निकालना है तो यह क्या given है V RMS जो source होता है वो भी RMS होता है तो V RMS की value निकालना है और फिर Q factor दी निकालना है देखो पहले मुझे कीज बताओ इसके अंदर इसके अंदर power factor क्या है देखो जो power factor है power factor की value given है कितनी unity यह important है मैं अभी सोच हूँ कैसे power factor unity given है अब हो गया question solve एक ना बहुत important point है अगर power factor cos by unity है power factor होता क्या है R by Z तो R by Z 1 है तो R किसके equal है Z तो Z R के equal है यानि कि minimum है it's a case of resonance यह बहुत important है चिन questions में power factor cos by 1 है यानि कि या तो उसमें सिरफ resistance लगी हुई है L और C है ली तो भी cos by 1 होता है या अगर LCR लगा हुए है तो guaranteed resonance का case है इसमें L square लगा हुए power factor जानने R Z के equal है तो resonance हो गई तो resonance हो गई XL किसके equal है C omega यान से C की value can be calculated क्योंकि L तो आपको पता ही है यह trick है इसमें भहुत important point आई है ठीक है यान तो power factor जानने तो इसका मतलब है resonance है आगे Q factor निकाल लो इसका Q factor का formula हमने किया हूँ है 1 by R under root of L by C formula value put कर देना answer आ जाएगा फिर next निकालने है given the angular frequency of the AC source to be 100 चलो वो तो use होई गई 100 ठीक है next है 53rd question alternating voltage की value given है यहाँ से किसकी value आ गई E 0 की value आ गई यहाँ से किसकी value आ गई omega की value आ गई R आपको पता है L आपको पता है calculate impedance of the circuit तो impedance की value क्या हैगी Z is equal to under root of R square plus X L का square एक answer क्वाई जाएगा क्योंकि circuit कौन से है R L circuit है तो impedance की value आ गई power peak value of current निकालो देखो जो peak value of current है वो क्या होगी I naught I naught के लिए क्या चाहिए E naught divided by LCR में resistance को क्या बोलते है impedance Y naught is E naught by Z तो आपने उपर से Z को निकाली लिया E naught आपको question में पता है दोसो यहां से solve करके answer और फिर end में क्या क्या रहा है power factor निकालो power factor का formula क्या किया R by Z R पता है Z पता है answer method form में आ रहा है कि क्या rule है इसमें power के questions या power factor कैसे होंगा और यह आएगा paper में important है next है 200 V 200 V का मक्तब क्या गिवन है E R N S variable frequency is connected in series to combination of L C and R calculate angular frequency to get maximum current बता हो LCR series में जब current max होता है वो कब होता है जब frequency क्या होती है resonance resonance पर current max हो जाता है और impedance के हो जाती है minimum हो जाती है याद रखना resonance के उपर current की value क्या हो जाती है maximum और impedance की value क्या हो जाती है minimum equal to R यह किया था condition की थी उसमें बोला कि current की value मुझे क्या चाहिए maximum और frequency निकालो उस frequency को क्या बोलते है resonance तो 1 by under root of LC में L पता है C पता है answer B part है क्या निकालना है इसमें current amplitude at resonance निकालो amplitude का मतलब maximum value current amplitude का मतलब maximum current निकालो वैसे काइदे से maximum current होना चाहिए E not by Z LCR में होना चाहिए E not by Z पर क्योंकि resonance हुई हुई है resonance condition पर Z किसके equal put करना है R के equal put करना है तो R put करके answer निकाल लेना E not आपको question में पता है E rms आपको question में पता है E not आप निकाल लेंगे root 2 into E rms answer method में आ रहा है कि क्या logic है इसमें ठीक next है power dissipated in the circuit देखो जो power dissipation है यह बहुत important point है इस circuit में Lbis, Cbis, Rbis जब आप actual में पढ़ना शुरू करेंगे भी तो सुन रहे हैं दिल से पढ़ना शुरू करेंगे आपका इन numerical गलफ हो सकता है जब आप try मारेंगे पहली बार try मारने में तलती हैं भी बहुत होती है तो आप इसमें formula लगाएंगे i rms square z आप लगाएंगे power का formula i square z क्योंकि आप कोईगे LCR circuit की total resistance को क्या बोलते हैं z या लगाएंगे v square by z बिल्कुल भी मतलगाना power dissipation में चाहे resonance हो चाहे ना हो आपने power dissipation में r ही लगाना है xl xc में कोई power dissipation नहीं होती power consumption जीर होती है उसमें पूरे cycle में r जो है वो heat loss create कर देता है current electricity तीवाल i square rt joule law of heating joule law of heating xl में नहीं चलता xc में नहीं चलता फिर र में चलता है कभी तुमने सुना joule law में i square xl into t कभी सुनोगी नहीं आप i square rt होते है हमेशा तो इसलिए हमेशा यहां पर power dissipation में e square by r ही यूज करना कई लोग कहते हैं सब इसलिए r यूज किया इसमें resonance है तो मैंने उससे क्या हुआ इसलिए तो अगर resonance ना हो तो तो भी r ही यूज करना z मत करना important point आई है सही है तो next है 55th question एक sinusoidal voltage है जिसकी peak value given है e naught frequency भी given है LCR circuit है find impedance find impedance तो आजाएगी impedance कहा है LCR में आपको पता है इसके लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा XL और Xe निकालना पड़ेगा L omega से तो आपको impedance आपको next part है phase difference between the voltage and current तो phase difference का formula क्या लगेगा tan phi का XL minus Xe by r तो ये point भी clear है tan phi की value आगई next है power dissipated in the circuit power dissipation में अब इसमें तो resonance भी नहीं है i square z मत लगाना i square r ही लगाना irms square r लगाना फिर next है क्या निकालना है power factor power factor निकाल लेना वैसे इसने क्या किया tan phi ने लिया phi को cos के अंदर पूट कर दिया कहता है cos phi आगया चलो आप मत करो आप ये angle निकालना ही पाएंगे आप लगा लेना cos phi r by z आप r पता है आपको z पता है ratio निकाल लेना r by z answer cos phi is equal to r by z से answer आजएगा method समझ में आ रहा है यहां तो जब भी मेरे को कोई power factor बोलता है मैं सबसे पहली चीदि यही बोलता हूँ r by z लगा लेना लगे ना लगे बात की बात पर सबसे पहली चीदि यहीं मुझसे निकलती है next है suppose the frequency of the source in the previous example can be varied वो कहा रहा है चलो इसमें frequency constant थी क्या रहा है allow करो इसको vary कर सकते है what is the frequency of the source at which resonance occurs लो इससे सान question क्या होगा resonance गब occur करेंगे यह frequency है 1 by 2 by root lc answer आ गया calculate impedance current and power dissipated in resonant condition resonance के उपर impedance क्या हो जाती है minimum कितनी r तो जो r की value वही z की value फिर irms क्या होगा e rms बही z होता है पर क्योंकि resonance हुई हुई है तो z किसके इकल हो जाता है r के इकल हो जाता है e rms तो पता ही है e naught की form में हमें तो irms आ गया और जब बात power dissipation की है power dissipation में यहां पर क्या आएगा i square z नहीं आएगा i square r आएगा सही है यहां तक 57 इस question में virtual current of virtual current क्या होता है i rms it is connected in a circuit having alternating current of frequency पता है power consumed p की value पता है calculate inductance निकालनी है अगर virtual potential difference virtual का मतलब i v rms पता है देखो पहले एक point बजा देता हूँ जिन question में v rms और i rms पता होता है 101% एक formula तो पका लगेगा ही लगेगा z निकालने का क्योंकि z क्या होता है v rms by i rms ठीक है अगर v rms पता है i rms पता है तो total voltage by total current आपको क्या देगा total resistance जो के lcr में क्या होती है z तो z तो आपने निकालने लिया और एक और चीज़ याज रखना यह 100% चलेगी चलेगी जिन question में power given होती है उसमें resistance तो आएगी आएगी तो power को लिख लें i square r लेकिन i confirm आना जाता है i rms तो यहाँ से i rms आपको question में given है i rms question में given है r की value यहाँ से आ जाएगी power आपको given है एक r आ गया एक z आ गया भाई जब r और z आ गया और l निकालने है तो impedance का formula पता ही आपको rl में क्या होता है आपके पास z आ गया 58th question circuit draws a power off देखो फिर से power given है देखो power given है यह क्या given है e rms given है एक बात तो पक्की है मैं इसमें i rms निकाल सकता हूँ the power factor of the circuit is 0.8 power factor 0.8 है current in the circuit lags behind the voltage current पीछे है voltage आगे है पक्का inductor का case है current पीछे है voltage आगे पक्का inductor का case है inductor में यह उत्व है ना कि voltage आ गया current पीछे है clear है अब मेरे दिमाग में एक चीज़ है अगर यह inductor का case है तो inductor के case में पारटी ठीक है तो inductor के case में inductor के case में जो cos 5 होता है वो 0 होता है power factor 0 होता है 590 होता है ना पर वो कह रहा है कि inductor के case में यहां पर 0 नहीं आया पॉइंट 8 आया क्यों कि इसमें inductor के साथ कहीं न कहीं R भी included है अगर अकेला R होता cos 5 1 होता अकेला inductor होता cos 5 0 होता पर यहां पर 0.8 है LV है और R भी है यह circuit LR circuit है ठीक है यह circuit LR circuit है show that capacitance इतनी value रखेगी will have to connect to bring the power factor to unity देख वो ही कह रहा है मैंने पहले L और R लगा रखा था तभी मेरा power factor क्या है था पॉइंट 8 पर यह चाहता हूँ कि मैं power factor क्या कर दूँ unity ले हूँ मैं unity ले हूँ power factor unity का मतलब सिर्फ R का रो लो तो मेरे को capacitor भी लगाना पड़ेगा लगाने से क्या हो गया कि power factor unity हो जाएगा अब यह LCR बन जाएगा LCR में power factor unity कब होती है cos 5 1 कब होता है जब XL और XC बराबर होते हैं क्योंकि cos 5 1 का मतलब R upon Z is 1 Z is equal to R resonance का case है LCR में अगर power factor 1 given है guaranteed resonance है क्यों क्योंकि अगर LCR लगाने के बाद power factor 1 हो गया तो cos 5 की value क्या होती है R by Z और L और C और R तीरों लगे हुए है और अगर यह 1 हो गया तो Z किसके equal हो गया R यानि कि minimum तो यानि कि case क्या हो गया resonance समझा रहे हैं देखो cos 5 की value unity सिर्फ दो ही case में होती है या तो अकेला R लगाओ बस cos 5 1 है या फिर LCR लगाओ तो भी cos 5 1 तब आ सकता है अगर LCR लगाओ है तो cos 5 क्या होता है R by Z पर मैं यह कह रहा हूँ कि LCR लगने के बाद भी cos 5 1 है मतलब Z किसके equal है R और जब Z R के equal होता है तो case of resonance होता है यह कह रहा हूँ resonance का case है तो इसमें 2 case है पहला case आपको power given है आपको E RMS given है आपको power factor cos 5 given है तो आप पहले यह formula लगा लगा लें और यहां से I RMS निकालने है क्योंकि power P, power पता है E RMS पता है cos 5.8 पता है पहले case से I RMS आगया I RMS आगया दूसरे case में और पहले case में क्योंकि power पता है I RMS आपको निकाल लिया तो power is I square R से resistance भी आ गई यह भी सही है resistance भी आ गई अब आप चाहते क्या है आप यह चाहते है कि power factor क्या हो जाए 1 हो जाए अब इसके लिए तुम्हें capacitor लगाना पड़ेगा साथ में जब power factor 1 होगा तो XL किसके इकल हो जाएगा XC तो आपको क्या निकालना है C की value निकालनी है omega की value 2.2 frequency गिवन है और यहाँ से L की value निकालनी पड़ेगी कैसे वापस चलते है 1st case में आपको क्या गिवन है IRMS पता है 2.2 केस में आपको resistance भी पता है अब आपको यह पता है कि power factor 0.8 है cos 5 की value पहले case में 0.8 है और अगर वो 0.8 है तो आप max लगाके cos 5 गिवन है tan 5 भी निकाल सकते हैं तो tan 5 की value निकालके XL भी आ रहे है LR circuit है tan 5 की value तो आप 0.8 से निकाली लेंगे cos 5 यहाँ से XL आ गया जो XL आ गया फिर यहाँ पर put करते हुए C की value आ चाहिए ऐसे है तो मतलब अगर मैं इसको एक line में हाँ लिखूँ इस पुरी solution को तो यह solution है कि आपको इस question के अंदर पहले case में power given है ठीक है आपको power given है तो E rms यह case number 1 given है जिसमें सिर्फ L और R connected है पस इसमें आपको cos 5 की value 0.8 given है आपको power given है E rms given है आप solve करके i rms वेकाल लेंगे case number 1 tan 5 की value इसमें लगा लेना XL by R क्योंकि आपको question में question में cos 5 की value 0.8 given है यह रही तो आप एक right angle triangle बना सकते है right angle triangle में cos 5 का मतब 0.8 by 1 यहां से यह side निकालके क्या निकलाएगा tan 5 tan 5 निकालके R आपको पता है किसकी value आगई XL की ठीक है यह पहला case है फिर case number 2 में वो आपको यह कह रहा है कि power factor की value क्या put करनी है 1 power factor को अगर 1 करने तो Z किसके equal है R तो resonance का case है मतलब XL is equal to XC XL is equal to 1 by C omega C आपको निकालना है omega पता है और XL आप case number 1 से निकाल चुके है यहाँ से solve करके C निकाल देना और जो value prove करने को आई है उसकी equal value आई की समझ में आ रहा है कि क्या logic है ठीक है तो कैसे sequence बना समझ में आ रहा है ठीक जैसे next problem में EMS की value given है यहाँ से क्या जाएगा E E naught E naught से क्या जाएगा E RMS omega भी पता है तो C भी पता है find instantaneous current आए अब instantaneous current क्या होगा देखो अगर EMS की value इसके equal है और क्योंकि क्या connected है capacitor capacitor में current आगे होता है voltage से by an angle of 90 तो current की equation क्या बनेगी I naught sin of I naught into sin of omega t plus 90 sin of 90 plus theta cos theta हो जाएगा तो यह आपके पास current की equation हागी point number one इसके अंदर आपको I naught चाहिए सिर्फ capacitor लगा हुआ और कुछ नहीं लगा हुआ I naught क्या होगा E naught by सिर्फ XC XC क्या होता है 1 by C omega यहां से E naught पता है omega पता है C पता है I naught की value आ जाएगी I naught की value 20 है 20 put करके answer यह आपके पास instantaneous current आएगा ठीक यहां तक next है आपको इसमें क्या निकालनी है instantaneous power निकालनी है instantaneous power क्या होती है instantaneous EMF को instantaneous current से multiply करता हो एक sign में एक cost में answer medical वाले होगी यहीं तो छोड़ देना क्योंकि वो 2 into sign cost निकर पाएंगे तो भी चलेगा next क्या निकालना है maximum frequency of the power frequency की value निकालनी है क्या होगी क्योंकि आपको इस question में omega पता है omega से omega is 2.2 frequency वाह से frequency आजाएगी next answer omega पता है तो frequency भी आजाएगी next आपको क्या निकालना है maximum energy stored in a capacitor maximum energy stored in a capacitor का electrofacts की problem है half c v square और voltage यहां पर maximum put करना e naught answer ठीक है यहां तक खुद ही try करने पड़ेंगे कोई कुछ नहीं कर पाएगा मैं आपको quick method बिता सकता हूँ लेगि जब खुद भी बैठेंगे तब तक कुछ होगा नहीं और यह मेरी guarantee है Tuesday तब हो जाएगा Tuesday को आज मैं sheet करोंगा आपको unsolved subjective sheets सारी बस उसी में से test है बात यह खतम हो गई कर ले ना आप sheets try अपने हो जाएगी जब unsolved करोंगे तो अपने ठीक हो जाएगा सही है unsolved करने के लिए पहले salt करोंगे तो होगी त्यारी ना बढ़ी है पेपर बढ़ी हो जाएगा ठीक है यहां तर तो Tuesday का test है इस त्यार है तो series LCR circuit है आपको R पता है L पता है C पता है series में है और इसके अंदर क्या given है E RMS given है calculate impedance है कोई तो असान है impedance LCR की निकालनी आती है आपको impedance की value आ जाएगी Z is equal to under root of R square XL minus XC का whole square A part peak value of current peak value of current क्या होता है I0 I0 क्या होता है E0 by Z और E0 क्या होता है root 2 into E RMS by Z E RMS आपको पता है root 2 आपको पता है Z आपने काल लेंगे I0 आ गया next है calculate power factor of the circuit R by Z कर दो power factor आ गया R पता है Z पता है power factor आ गया and compare this value with 1 at its resonant frequency अब काम बढ़ा दिया उसमें impedance आ गई peak value I0 आ गया E0 by Z से power factor भी आ गया अब resonant frequency पे Z किसके एकल होता है R के और power factor automatically क्या हो जाता है one answer one power factor आ गया resonance पे सुनते ही power factor भान है यही तो आपके NCRTC base के objective पूछती है कि बताओ resonance पे power factor क्या होता है one बताओ जब voltage और current में phase angle 0 होता है तो power factor क्या होता है one बोलतो रहाँ five zero होता है cos zero is one बताओ power factor क्या होता है जब LCR circuit में current max होता है current max कब होता है जब resonance होती है तो resonance पे power factor क्या होता है one तो ultimately यह आदे answer तो one ही आने वाले चिंता ना करो ठीक है next है किसान है next 63 तो आपको इसमें C पत है और charged पत है आपने 50 kod से capacitor को charge कर दिया तो capacitor में energy कितने भर दी हाफ cv square फिर वो कहता है कि source supplies removed cell को हटा दिया जिससे charge किया और फिर क्या लगा दिया inductor लगा दिया और inductor में current पांच ampere हो गया अब inductor में current कैसे आ गया capacitor ने अपना charge किसको दे दिया inductor को EC को तो क्या बोलते थे LC oscillations जब capacitor को charge करके inductor साथ लगा देते हैं तो capacitor अपना सारा charge inductor को देते हैं तो inductor में energy क्या हो जाएगी half Li square आपको आए पता है equate करके यहां से L k value can be calculated after तो यह इसका answer है यहां तक clear है हुआ हुआ है हुआ है